हमारे साथ जुरे हुए है अश्रफ बताएंगे पूरा कॉंटेक्स्ट की किन परिस्थितियों में ये घटना हुए है जम्बू कश्मीर के डीजीपी मौजूदा डीजीपी दिलवाग सिंग साहब इस वक्त हमारे साथ सीधा फोन लाइन पर आज तक पर जुर रहे हैं किस तरह की जानकारी इस आतंकी घटना के बारे में आप देंगे क्या ये अभी तक पता चल पाया है कितने आतंकी थे किस तरह से उन्होंने ये हमला किया सर्थ और साथ ही जो लोग हायल है सब के बारे में पूरी जानकारी जी दिन्बर शुगर पूर्पूर्ट आउट देलिशन में पिखी लिए पार्टी पूर्टी से लिए आपके आवास थोड़ी सी कट जारी है दिलबाग सिंग साव अगर आप थोड़ा पूजिशन चेंज करके फिर हमारे दर्शकों को बताएं पीश-पीश में थोड़ा सा मुझे लगता है सिगनल में प्रॉब्लम है यह तस्वीर हैं आपको उस बस की दिखा रहे हैं जिसमें यह तमाम पुलिस करमी ट्रावल कर रहे थे जा रहे थे चौदा जवान मौजूद गटी है और यह तस्वीर हम आपको उस बस की दिखा रहे हैं दिलवाक सिंग साब फिर से चाहेंगे फोन उनका डिसकनेक करके फिर से अगर हम कनेक कर सके ताकि वो हमें बता सके कि किन परिस्तितियों में घटना घटी है जल्दी से एक बार अश्रफ वानी के बाद समारे द मजदूर थे उसमें टीचर्स थी सिक्टीचर से लेकर विहार यूपी के आए हुए मजदूरों को टागिट कर रहे थे लेकिन एक बार फिर से वो अपने पुराने रूप में गए हैं वही मोडस अपना रहे हैं और बताया यही जा रहा है कि दो से चार आतंकी हो सकते हैं जिन्होंने बस पर इस तरह से तावर तोड फाइरिंग शुरू कर दी थी दो पुलिस कर्मियों के शहीद होने के ख़बर अभी से ही आ चुकी है बारा पुलिस कर्मी खायल हुएं जिसमें दो की हालत अभी नाज़ुक बताई जा रही है बारा बाकी जो दस लोग हैं बता जार पीएफ की इसी तरह के काफिले पर हमला हुआ था तो यह सवाल उठाता कि जो एसोपी है जिस तरह से इस तरह की बस ऑपरेट करती है क्या उसमें कुछ कमी रह गई जिस तरह से बारूट से भड़े हुए आर्डियक से भड़े हुए एक वैन के साथ जाड़कर टकर हम पर आतंकियों ने पुलिस कर्मियों की एक बस पर हमला कर दिया है और इस बार उनका तरीका क्या था फाइरिंग उन्होंने लगातार फाइरिंग करके अंदाजा यही लगाना होगा कि आखिर कितनी उन्होंने कितनी राउंड्स की फाइरिंग की होगी कि बस की ये हालत हो और इसमें जो पुलिस कर्मी मौझूद थे वो 14 के 14 घायल वोई जिन में से दो की अब मौत हो चुकी है वो शहीद हो गए हैं दो पुलिस कर्मी अभी भी जिन्दगी की जंग लड़ रहे हैं दस बच आज आ जा रहा है कि खत्रे से बाहर है गाटी सेनुचे 370 हटने के बाद जो परिस्थितियां विकास की तरफ बढ़ रही हैं उसको फिर नए सिरे से चुनोती देने के लिए आतंकी खून का ये तांडव रचते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं बीच बीच में कभी टागेट किलिंग करते हैं कभी इस तरह से सेन आज सेनिक बलों पुलिस कर्मियों के काफिले पर हमला करते हैं और यही शाम के इस पहर में जब ये पुलिस कर्मी जा रहे थे तो उन पर ये हमला बोला गया है और ये बस की तस्वीरे आप देख रहे हैं जिसरे से इसका विंच्छील्ड और चारू तरफ से आप देख रहे हैं तूटा है उसी से अंदाजा लग रहा है कि किस तरह से उन्होंने ताबर तो लगातार फाइरिंग की होगी कई राउं जिसक आपके को घेर लिया है घेरे बंदी कर दी गई है सर्च ऑपरेशन भी जारी है क्योंकि अगर आतंकी मोटर साइकल पर थे और वहां से भागे हैं तो अगर उन्हें पकड़ लिया जाए दिलबाग सिंग साहब हमारे साथ डी जी पी जब मुकश्मीर चुर गए दिलबाग सिंग साहब आप पूरी घटना बता रहे थे और मौजूदा परिस्तियों के बारे में हमारे जानकारी दे रहे थे दर्शकों को बताएं साहब में ये कह रहा था कि शिर्नगर और इसके आउटसकर्ट में कुछ अच्छे से टैरिस की मोवन्ट हो रही है जिसके चलते सिटी में तीन से चार कामजाब अपरिशन जो हैं पिछले दो तीन हफ़ते में हो चुके हैं आज भी एक कामजाब अपरिशन सिटी के अंदर हुआ जिसमें दो दैशन जल्द पारे गए ये पार्टियां हमारी जो आर्मन्ड पुलीस की सिटी में ड्यूटी करती सिटी से वापस लॉट रहे थे जब इनकी बस के उपर हमला हुआ और इसमें चौदा लोग जपने हुए जिसमें दो की शहादत हो गई बाकी लोग जल्द ही पैचान भी कर लिया जाएगा और इनको जल्द ही ट्रैक्टाउं भी किया जाएगा सर अब बता रहे हैं कि दोनों डिरेक्शन से फाइरिंग हुई है तो क्या माने कि मोटर साइकल पर ये सवार थे दोनों तरफ से और उन्होंने कई राउंड फाइरिंग की क्योंकि बस की हालत बता रही है कि लगतार उन्होंने काफी फाइरिंग की होगी मोटर साइकल पे स्वार होना ना होना इस वक्त नहीं कह सकते मगर पास की गलियां जो इस एरिया से देचे से उपर की तरफ आती हैं जो में रोड के साथ मिलती है उन गलियों में पना लेकर के शुब करके फैर करना गाड़ी को मुमकन है बहुत सारी ऐसी गलियां हैं जो स्वोट के साथ मिलती है और ऐसा रहा होगा कि दो जगों से फैर इसकी उपर किया गया और काफी फैरिक पर की गई जो में जो सकता हैं यह और काफी काम्याब ओ erिया में रहता है और काफी कामजाब और यह KHREEU के साथ आता है जिसमें देश्चंदकैंडों की मुवमेंट रहती है अबी कल ही हम लोगों का एक कामजाब अपरेशन गगलबे वानतीपुरा में हुआ जिसमें एक पैशाप पर्द मारा गया, उससे पहले भी क्रीयो असराल की एरिया इन अपरेशन कामजाब हुए, इस एरिया में मोहमेंट रहती है, ये कोई ग्रूप नया हो सकता है, जिस एर तो दूसरी तरफ सब्सक्राइब है और उनके जो गटिया डगाइन से जो की साज़ेशन रहती है उसका हिस्सा भी है पाकस्तान और उसके हैं कोशिश करते हैं कि करवाईयां जो है वो किस ना किसी रूप में उनको जिल्दा रखा जा सके मगर पुलीस और स्क्यूर्टी फोर पूरी तरह नाकाम किया जाए और इस तरह की करवाईयों को रुका जाए यह कश्मकश पें इनकी जो करवाईयों में जो मौत हो रही है उसके तौरान हताशा में अंकी तरफ से कारवाईयां भी होती हैं जब बिलकुल इन्सन टार्गेट चिंते इनके ऊपर फाहर करते हैं दिलबाक सिंग साहब, इस तरह से पुलिस कर्मियों की मूवमेंट हो रही हो, किस तरह से उसे किया जाता है, कि उसके लिए कुछ खास इंतजाम किये जाते हैं जब जादा जवान जा रहे हो? दिश्य ऐसा रहता है कि आपको जिस तरह की ड्यूटीज करने पड़ती हैं पुलीस को आपने हज़गा जाना है तो वापस भी लोटना है जवानों के लिए लोजिस्टिक की जटाना है सब कुछ करना होता है सब जगा पर इसके इनवाल्व तो रहते हैं अगर इसके बाफजूथ भी रिस्क हैं अपनी जुमवारत जो दोबाने के लिए पुलीस और हमारे फोर्स पूरी तरह से वचनबंद हैं पूरी तरह से स्मेटड़ तेयार हैं हम लोग बाफजूथ इस तरह के रिस्क जो इनवा पुलिस कर्मियों की पहचान हो गई ऐसा? जी उनकी पहचान हो चुकी है दोनों हमारे एक E.S.I. है और एक च्रशनजेट कॉंस्टेबल है गलाम अस्टी और अर्शटी है और हम लोग संवेतरे अपरगट करते हैं उनके फैमिलीज के लिए परवारों के लिए और हम लोग अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि हम हमारी जुनवारियों को दवाने का सिल्शा इसी त्रीके से हम लोग आगे पढ़ते रहेंगे इनसे हम प्रेज़ना देते हैं जो हमारे लोग काम करते हुए शाहाद इत्पाते हैं बहुत धन्यवाद सेर आपका हमारे साथ जुरने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए दिलबाग सिंग साहब डीजीपी जमु कश्मीर के जने आप सुन रहे थे उन्होंने जानकारी दी कि किन परिस्तितियों में यहादसा हुआ है अश्रफ जल्दी से आपके पास आते हुए उन्होंने जानकारी यह दी कि अभी तक यह तैं नहीं हो पाया है कि मोटर साइकल से थे हैं लेकिन इतना जरूर समझ में आ रहा है कि बस पर दोनों तरफ से फाइरिंग हुई है दो जवान शहीद हुए है जिनमें एक A.S.I. भी थे और दूसी तरफ वो बता रहे हैं कि अन्य लोग का इलाज अस्पताल में चल रहा है अश्रफ बिलकुल अंजना जब डीजी जी बोल रहे थे मैं सुन रहा था और इन फैक्ट जो है जैसे उन्होंने कहा कि अभी भी जो है पूरी तरह से सील कर दिया गया है इलाके को यहां पर पूरी जो है तलाशी अभियान जो है हमलावरों के खिलाफ जो है कुफ़ारा के रहने वाले थे महमद सुल्तान और फयाज हमद और आज जो हैं दो पूलीस कर्मी जो इस में शहीद हुए हैं जो जैवन के इलाके में पूलीस बस पर आतंकी हमला हुआ है तो कही न कहीं अभी साफ रननीती नई समझाती है आतंकी संगटनों की तरफ से जहा आतंकी संगटनों के खलाफ काफी तेजी लाई है और उसी की वजह शायद इसको देखा जा रहा है हमने आज भी देखा कि दिन में एक मुड़बेड हुई थी शिरिनगर के रंग्रेट इलाके में जहां दो मिलिटन मारे गए थे और उसके बाद कुछी गंटे बाद जो है ये कारवाई हुई है और जाहिर है कि आने वाले दिनों में जिस अंदासे अब देखा जा रहा है कि जिस अंदासे आतंकी वारदातें बढ़ रही है तो कहीं न कहीं जो है सुरक्षा बलूं की तरफ से जो कारवाईया है उन में भी तेजी आ आ रही है लेकिन अभी तक जो तो ये बस पर जो आतम की हमला हुआ है जैसे मैंने आपको अंजिना थोड़ी देर पहले कहा कि इसी तरज का हमला जो है बस पर 14 फरवरी 2019 को हुआ था जब सियर पीफ की बस पर आतम गाती हमला हुआ था उसके बाद उसका और इसका मेल अगर करें तो एक ही तरीका माना जा र रहे थे और कई तरफ से तीन तरफ से कम से कम इस पस पर गोलियां दिख रही है तो जाहिर है कि आने वाले दिनों में जूमो कश्मीर पूलिस के साथ-साथ स्वरकशाय जिंसुन के लिए बड़ी चुनोती है कि इस तरह के हमलों को जूमो कश्मीर में खास और से श्रीनगर से फाइरिंग हुई है विंची लोस का पूरा आप बस को किस तरह से बहुत मुझे लगता है बहुत क्लोस रेंज से लगातार फाइरिंग की गई है जल्दी से एक बार चलते हैं गौरफ सावंत के पास गौरफ डीजीपी दिलबाग सिंग ने भी बताया जिस तरह से रही है कि आतंकियों ने जो हमला किया है दोनों तरफ से इस बस पर किया है गौरफ अंजना जमू कश्मीर पुलीस जो है वो बैकबोन है आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में जमू और कश्मीर में इंटेलिजन्स इंपुट जादतर जमू और कश्मीर के पुलीस अधिका से इलाके में गलियों में से आतंकी निकल कर आया और दो तरफ से दुतरफा फाइरिंग है जो प्रारंबिक जानकारी थी और इस समय सेना CRPF जम्मु कश्मीर पुलीस तीन एजिंसीज हैं जो लगी हुई है पता लगाने में कि ये कौन आतंकी है जो इस शेत्र में इस समय अक्टिव है क्योंकि जबरदस्त ऑपरेशन से समय चल रहे हैं दक्षिर कश्मीर मद्य कश्मीर के इलाकों में आतंगवादियों को जड़ स कुछ लोग निकले हैं तो ये भी एक चिंता की बात है तभी आतकवादियों के पास इस तरह के हतियार आते हैं और वो इन गतिवदियों को अंजाम दे रहे हैं इनको नूट्रलाइज करना वैसे सेना के लिए बड़ी चुनौती नहीं होगा सेना और पुलीस के लिए लेक जो दिन के टाइम कोई नॉर्मल काम करते हैं और रात के टाइम हतियार लेके निकलते हैं अंजाम देते हैं घटना को हतियार लोटाते हैं और अपने जीवन में फिर लोटाते हैं और यही वज़ा है यहां पर कई इलाके ऐसे इस पूरे इलाके की बात DGP दलबाग कर रहे थे अश्रफवानी और वो बता रहे थी कि इस इलाकों में आतंकी सक्रिय हैं कई ऐसे भी घर हैं जहां पर वो छिप कर भाग जाते हैं तभी अब जो यह ऑपरेशन किया जा रहा है क कि किसी तरह से उन्हें धर्द बोचा जाए शायद उसमें बहुत जादा कामियावी की उमीद नहीं है ऐसे तमाम इलाके जहां पर वो छिप जाते हैं आते हैं ऐसी जगों पर आतंकी घटनाओं को अंजान देते हैं और फिर वहीं जाकर छिप जाते पनाह ले लेते हैं एक सो सत्थर के आसपास जो है मिलिटन्ट मारे गए हैं अलग-अलग ऑपरेशन सुरक्षाबलों की तरफ से लेकिन उनमें से जो सबसे बड़ी चीज देखी गई कि अधिक तर जो है उनको हाल फिलहाल में ही यानि पंदरा दिन एक महीना डेड़ महीना हुआ था जब वो मिल पहु नहीं सुरक्षाबलों के पास कोई स्कूरप États लिए उक और उनने का कॉई कश्मीर में पास है अगार जो हैBobा चना है इसका जो सबड़ी plaster को एक कफारा में था उसका जो बारी काड़ी गार उसका प्रली सब्सक्रिक Ylingt कि गर से ही दो हत्यारं लेकर फुरार हो गया है एक और बंदे को अपने साथ ले जो गाइब हो गया मेरी इजीपी से बात हो गए थी थी आज दिन में वो किरें थे उनकी तरफ सेकोशिश है कि उस पुलीस कर्मी को वापस जो है कही न कहीं पकड़के लाया जाए उसके लिए प्रियाश चल रहा है लेकिन यहां पर आप यह आप बात समझ सकती हैं अंजिना कि कश्मीर में जो है किस तरह की हाला थै जहां पर जम्हो कश्मीर पुलीस का एक जवान जो है आतंगवाद के इमार गिराना फिर उनकी तादाद बताना लेकिन कहीं न कहीं आतंगवाद की जड़ या उस सोच को कैसे जो है उस पर आंकुष पाया जाए वो कहीं न कहीं बहुत बढ़ी चुनोती है सुरक्षाय जिन स्यूं के सामने जो मुकश्मीर बिलकुल और गौरव इस घटना के करना होगा पुलिस के लिए और यह सबसे बड़ी चुनोती इस वक्त बनी हुई है यह समय सबसे बड़ी चुनोती है जमू कश्मीर में खास्तोर पर कश्मीर घाटी में हाइब्रिट टेर्रिस की यह अपने आपको ऑफिशली डिकलेर भी नहीं करते है आमतोर से चाहे टेल प्रणकारी मिल जाती है और इसलिए आतंगवादी भी यह प्रयास करते हैं कि एक बार किसी ने हथियार उठा लिया तो उसकी तस्मीर वो पब्लिक डोमेन में डाल देते हैं ताकि वो फिर मेंस्ट्रीम न हो सके लेकिन अब यह नई टैक्टिक्स है आज संसत पर हमले की ब जाना एस्पियोज द्वारा चाहिए वो किसी प्लिटिकल नेता के घर पर तेना तो या फिर इस तरह से हाइब्रिट टेर्रिस का इस्तमाल करना और यह हत्यार कुछ जगाहों पर होते हैं वो इंटेलिजिंस भी एजिंसी के पास रहती है कि कौन ऐसे लोग हैं जो हत्यार घरों में रखते हैं आतंगवादियों को देते हैं वो एक घंत्रा को अंजाम दे और फिर उसके बाद मेंस्ट्रीम आ जाए इस तरह के लोगों को न्यूट्रलाइज करना इस समय सेक्योरी फोसेस के लिए अंजना सबसे बड़ी चुनौती है बिल्कुल आप बने रही हमारे साथ गोरव अशर्फ और कमल जीत संदू भी हमारी से होगी हमारे साथ जो गई है लेकिन अशर्फ जल्दी से कमेंट यह जो पुलिस करमी है इसमें ज्यादा तर जम्मू कश्मीर के ही लोगों को मार रहे हैं आप मैंने आपको शरू में ही अंजना कहा कि अब जो है कही न कहीं ये एक नया पेच देखा जा रहा है जमो कश्मीर में आतंगवाद का जहां पर जमो कश्मीर पुलीस जो है सीधे निशाने पर आया है क्यूंकि जैसे गौरव ने कहा कि अगर हम देखें कि तो मिलिटनसी के खिलाफ कारवाईयों में ही ज सबसे आगे है बाकी सुरक्षा एजिंसियों के मकाबले में जा है इंटेलिजेंस इंपुट हो या बाकी जितनी भी जो सिपेशल ऑपरेशन ग्रूप है कारवाईयां सबी तरक्य और ज्यादा तर उन्हीं की तरफ से होती है खास तोर से शेहरी इलाकों में या फिर जो डे बनाया जा रहा था तब कुछ अंकुष्ट पर लगा लेकिन अब कहीं न कहीं दुबारा ऐसी दिख रहा कि मैंने आपको कहा कि तीन दिन के दोरान ये दूसरी आतंगी गटना है को फ़ड़ा में एक दिन पहले जो हैं दो पुलीस कर्मी मारे गए और आज भी जो हैं दो प आतंगी संगटनू से या मिलिटन संगटनू से शामिल लोग होंगे और दूसरी तरफ पॉलीस और प्रशासन से जुड़े लोग कमिल जीत संदू किस तरह की जानकारी है आपके पास सातंगी घटना के बारे में देखे ये जो पांच-पचास के करीब हुआ है यानि जैसी अंधेरा हुआ है और ज्यादा इसमें बहुत ज्यादा इंटेलिजेंस इंपुट जरूरत नहीं थी एवन अगर हम आतंगीयों क चलाए गई हमें पताया गया करीबन 40 राउंड गोली चलाए गई और क्यूंकि ये सरफ बेटन स्टिक्स लेकर या रेशील लेकर जाते हैं इनके पास हत्यार नहीं होते हैं तो इस वचे से जो जवाबी कारवाई जिस तरह से एक आर्ण पुलिस की तरफ से होनी चाहिए उ कश्मीर डाइगर्स का नाम के आतंकी गुट ने इसका जिम्मेदारी लिया है लेकिन हमें फोर्सिस बता रही हैं ये कोई ऐसा कोई ग्रुप है नहीं और ये एक तरह का रेड हैरिंग है यानि चक्मा देने की कोशिश की जा रही है लशकर या फिर जैश मोहमद के आतंकी के हाथ इसके पीछे हो सकते हैं कास्ता बात करें हम इस तरह का जो वाइलन्ट स्पाइक है बीच बीच में देखा जा सकता है और पिछले कुछ दिनों में आतंकी गुट में कहा था कि जो कॉलाबरेटर्स है और जो कि जमु कश्मीर के जवान है जो की लोकल है उनको निशा अगले दो साल में हम आतंगात को बिल्कुल खतन कर देंगे उसका सफाया कर देंगे अब तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं सातंकी घटना की यह तस्वीरे हैं जम्मू श्रीनगर के जेवन की जहां पर हाइवे का इलाका है पुलिस कर्मी एक बस में सवार होकर जा रहे स्वीरे हम आपको बता रहे हैं कि कैसे 14 पुलिस कर्मियों पर यातंग की हमला किया गया है वो बस में सवार होकर जा रहे थे मौजूदा पर इस्थितियों की तस्वीरे आप देख रहे हैं जिसमें आप वहाँ पर सेना सभी पहुच चुके हैं पूरे इलाके को अपने ने लोगों का इलाज इस वक चल रहा है जिसमें दो की हालत बताया जा रहा है गंभीर है बाकी 10 खत्रे से बाहर है ये मोटर साइकल पर सवारा तंक्यों ने फारिंग की इस तरह की शुरुआती जानकारी आई है लेकिन डीजी पी दिलबाग सिंग का कहना था कि अभी ये मुम्किन नहीं है कि उन्होंने क्या मोटर साइकल का ही इस्तमाल किया था लेकिन इतना तय है कि बस पर दोनों तरफ से फारिंग की गई है और जो पुलिस कर्मी इस बस में मौजूद थे वो सभी के सभी इस हमले का शिकार हुए जिसमें दो की मौत हो गई 12 अन्य घायल बत रहे कुलकर्णी साब हम तस्वीरे दिखा रहे एक के बाद एक उनके तरीके बदलते हैं लेकिन बीच बीच में अनुछे 370 के बाद जो पट्री पर जिंदगी लोट रही है कहीं न कहीं उसके खिलाफ यह घात लगाए बैठे हैं और पुलिस कर्मियों को इस बार निशान उसके बाद जिस तरीके से जो पुलिटिकल लीडर्स हैं अपने वैली के वो भी अलग अलग तरह के स्टेक्मिन दे रहे हैं कि हम यह करेंगे हम किसान आंदोलन के जैसे करेंगे तो यह जो सारी हरकते हो रहे हैं और खासकर श्रीनगर में और यह जो हाथसा हुआ है इंडि पाकिस्तान और पाकिस्तान के जितने भी आतकवादी पिठू है जो भारत में काम कर रहे हैं उनका मकसद यह है कि किसी तरीके से भी यह दिखाने को जो कश्मीरी हैं वो खुछ नहीं है जब की कश्मीरी खुछ है और उनको भाता नहीं है और यही कारण है कि तरह कि आपुझ जो हमले होने वहीं खासकर श्रीनगर के आफ़ास हो यह भी जम्मु स्रीनगर हाइवे के ऊपर हुआ है मुझे लग का हम थोड़ा और सबस्टेंव अश्रफ कोई अपडेट है वहां पर कुछ अपडेट हो तो बताएं हमारी दश्कों को अंजना जो डीजीपी ने कहा फिलाल वही कारवाई चल रही है अभी तक फिलाल जो है यहां पर कोशिश सिर्फ सुरक्षाबलों की और पुलिस की यही है कि जो हमलावर हैं उनका पता लगाया जा सके इसलिए जो है महा तलाश यह बियान पूरे इलाके में चलना है क्योंकि ह हत्यार बंद यह दोनों हमलावर थे जो यहां से निकलने में कामयाब हुए हैं यह भी शक जताया जा रहा है क्योंकि काफी हिसास इलाका यह पूरा है चाहे फिर पांदफ चोक की बात करें जैवन की बात करें पास में आर्मी गैरिजन है तो जाहर है कि कहीं न कहीं अगर ह तलाशी ली जा रही है खास तोर से जो जहां पर यह गटना गटी है वहां पर जुमूर श्रीनेगर राश्री राजमारग भी पास है उस पे फिलाल ट्रैफिक जो है रुका हुआ है बहुत बड़ा जाम है जाहर है तो यह ऐसाई ही होगा और बाती जितने भी छोटे छोट सडकें इस पूरे इलाके की तरफ जाती हैं या वहांपर से जो आती हैं वहांपर पुलीस और दूसरी शुर्क्षा अगया है वो सबी चाहे मोटर साइकल हो चोटे वहां हूँ या बड़े वहां हो उनकी तलाशी ली जा रही और यह सिलसी तरफ जो अब बादा इसमें सुरक्षा बल जब जो ही लाइट आएगी रोश्णी दुबार आएगी और रात के अंदेरे में खत्रा भी काफी रहता है इस तरह के आपरेशन को अंजाम देने में तो जाहर है कि सिर्फ सील इलाके को किया जाएगा और कल सुबह दुबार आप भारी सुरक्षा बलों की तै काइनाती ही है इस पूरे इलाके में सुरक्षा मैंने आपको पहले भी कहा था कि यह काफी जो सेंसिट्व एरिया है जयवन का इलाका यहां पर जुमो कश्मीर आर्म कुली सेड़कॉर्टर के साथ साथ जो है पेसिफ का बटालिन हेड़कॉर्टर है सियार पीफ का की कई ब अधिकारी हैं बड़े-बड़े अधिकारी चाहे से आर्मी के हो जुमो कश्मीर पुलिस के हो वो पहुचकर चायज आ ले रहे हैं कि आखर क्या हाला थे क्या कारण हो सकते हैं कहां से आतनकी आए और इस हमले को अंजाम देखते हैं से परार है और जो प्रयास और कोश्ट अधिकारी पुलिस के लिए पढ़ी चुनावती इस वक्त है पूरे लाके को घेर कर सुरक्षत रखना है इसे के साथ सच ऑपरेशन भी से लाके में चल रहे हैं आतनकी सक्रे रहे थे इन अलाकों में जिस्तर की जानकारी डीजीपी दिलबाक सिंग भी आज तक को दे रहे थे और इसी के साथ फॉर्मर डीजीपी वैदी साहब यह तस्वीर हैं आपको जेवन की दिखा रहे हैं एक पड़ी चुनाती होगी उना तंकियों तक पहुत जाना क्यूंकि बस पर दोनों तरफ से उन्होंने हमला बोल दिया था और इसी हमले में दो जवान दो पुलिस कर्मी शहीद भी हो गए हैं बार अन्य घायल हैं जिनका इस वक्त भी चल रहा है